नीट 2024 के नतीजे घोषित कर दिए गए हैं, लेकिन 10 दिन पहले। बड़ा सवाल है आखिर क्यों, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। एक तरफ जहाँ स्टूडेंट्स ने दिन रात मेहनत की, तो वहीं पेरेंट्स ने अपने महीनों की, सालों की कमाई, खून पसीने की गाढ़ी कमाई, पैसों को पानी की तरह बहा दिया कि मेरे बच्चे पढ़ जाएँ, मेरे बच्चे अच्छे सरकारी कॉलेज में उन्हें एडमिशन मिल जाए ताकि उनका भविष्य सुधर जाए। 720 स्कोर करते हैं बच्चे, 650 स्कोर करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी सरकारी कॉलेज नहीं मिल रहा उन्हें। क्यों? अब इन अभिभावकों के पास करोड़ों रुपए तो है नहीं कि प्राइवेट कॉलेज में जाएँ। इसमें अभिभावकों की क्या राय है और स्टूडेंट्स की क्या राय है, आज हम जानेंगे India News पे। मैम, बच्चों ने जो स्कोर किया है उसके पीछे बच्चों की तो मेहनत है ही, लेकिन पेरेंट्स की भी एक उम्मीदें हैं, उनके भी एक सपने हैं जो अब आपको क्या लग रहा है टूटते हुए नजर आ रहे हैं।
मैम, जब एक बच्चा घर में एग्ज़ाम देता है तो केवल बच्चा नहीं देता है, पूरी फैमिली एग्ज़ाम दे रही होती है, पूरा परिवार उसके साथ होता है। सब अपनी इच्छाओं को दबा करके कि बच्चा एग्ज़ाम दे लेगा, सक्सेसफुल हो जाएगा, तब फिर हम कुछ करेंगे, आगे सोचेंगे। लेकिन जब बच्चे के मार्क्स 650 आने के बावजूद उसे गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल रहा है, जबकि लास्ट ईयर 650 इतने अच्छे मार्क्स हुआ करते थे कि बहुत अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज मिला करते थे। तो आज हम क्या सोच सकते हैं, हम क्या कह सकते हैं, हम कैसे भरोसा बच्चों को दिला सकते हैं जो टूट चुके हैं कि बेटा हमें भरोसा, उम्मीद रखनी चाहिए, हमें और मेहनत करनी चाहिए। क्या कहें हम बच्चों को, हम अपने बच्चों को कुछ कह नहीं पा रहे, हमारे पास खुद शब्द नहीं है, हम क्या कहें। बस हम तो एनटीए से जवाब मांगना चाहते हैं कि ऐसा क्यों हुआ, इतना बड़ा स्कैम क्यों हुआ, इतने कंप्लेन होने के बाद में, एफआईआर होने के बाद में भी एनटीए कोई एक्शन क्यों नहीं ले रहा है।
बिल्कुल, क्योंकि मैम देखिए, जैसा आपने कहा कि जब एक बच्चा पढ़ाई करता है घर में, जब एक बच्चा सपना देखता है तो वो सिर्फ सपना उसका नहीं होता है, वो उन अभिभावकों का भी होता है, वो घर के लोगों का होता है कि मेरा बच्चा डॉक्टर बनेगा, मेरा बच्चा इंजीनियर बनेगा। क्या कहेंगे मैम, बच्चे के सपनों के पीछे पूरी जिंदगी लगा देते हैं पेरेंट्स।
जी मैम, मैं भी यही बिल्कुल मैम, रात दिन जग जग के बच्चे तो करते ही हैं, पेरेंट्स भी करते हैं। तो जो मैम ने कहा वही मेरा सवाल है। और
सवाल आपका भी है, जवाब आपको एनटीए से चाहिए। मैम क्या कहेंगी, जिस तरह की परिस्थिति इस वक्त नजर आ रही है, क्या लग रहा है एनटीए जवाब देगा?
बिल्कुल एनटीए से जवाब।
जो धांधली हुई है उस पर एनटीए अपना स्टैंड लेगा?
एनटीए को जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि ये हमारे बच्चों के भविष्य का सवाल है। एनटीए ने इस तरीके से रैंकिंग बनाई है कि बच्चे उसे देख के इतने शौक में ना वो रो सकते ना वो कुछ बोल सकते। बच्चे खुद इतने परेशान हैं अपने भविष्य को लेके। अगर भारत का भविष्य ये युवा बच्चे ही खतरे में है तो भारत का भविष्य आप सोच सकते हो क्या रहेगा। लोकतंत्र से बच्चों का विश्वास ना उठे, इसलिए मैं एनटीए से, माननीय प्रधानमंत्री जी से ये निवेदन करूँगी कि एक बार इस मामले को खुद संज्ञान में ले और इसके ऊपर कुछ ना कुछ बच्चों के भविष्य को देखते हुए कुछ निर्णय ले।
बिल्कुल, क्योंकि जिस तरह से नीट के एग्जाम्स हैं, 14 जून को ये नतीजे आने वाले थे, लेकिन 4 जून को ही आ गया। सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि आखिर 10 दिन पहले क्यों, और वो भी उस दिन जब देश में लोकसभा चुनाव के नतीजे घोषित किए जा रहे थे। कई धांधलियां सामने आ रही हैं। ग्रेस मार्क्स का सबसे ज्यादा जो सवाल है वो ग्रेस मार्क्स को लेकर उठ रहा है। आपके कितने मार्क्स आए थे?
मैम मेरे 643 मार्क्स आए थे। ये मेरा सेकंड अटेम्प्ट था और मेरा ये मानना है, मेरा पूरा राइट है कि मैं अ, मेरे को ये पता चलना चाहिए कि मेरे साथ बैठने वाले कैंडिडेट्स जो थे उनको कितने ग्रेस मार्क्स दिए गए हैं, किस बेसिस पे ग्रेस मार्क्स दिए गए हैं, जो प्रोविज़न क्लैट के पेपर के लिए था उसको नीट में कैसे लगा दिया गया, बहुत डिफरेंस है। तो मुझे ये सारे आंसर्स एनटीए से चाहिए।
सारे आंसर्स एनटीए से चाहिए और एनटीए को जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि ये सवाल सिर्फ एक स्टूडेंट का नहीं है, ये सवाल उन हजारों स्टूडेंट्स का है जो इस वक्त इस जद्दोजहद में है कि आखिर अब उनके भविष्य के साथ क्या होगा। सरकारी कॉलेज क्या लग रहा है मिल पाएगा?
नहीं मैम, इस मार्क्स पे इस ईयर तो बिल्कुल भी नहीं मिल पाएगा।
क्या पेरेंट्स लाखों करोड़ों रुपए दे पाएंगे प्राइवेट कॉलेज के लिए?
नहीं मैम, बिल्कुल नहीं। कोचिंग कराना ही मुश्किल था, बताइए, तो करोड़ों रुपए कहाँ से दे सकते हैं।
वो दर्द आपकी आवाज में झलक रहा है। बिल्कुल, देखिए बच्चे जो सपना देखते हैं ना, वो सिर्फ बच्चे का नहीं होता है, वो उनके माता-पिता का भी सपना होता है। सपना आपका भी था कि बेटी डॉक्टर बनेगी।
हाँ, सपना था मैम।
जिस दिन बच्चे एग्ज़ाम दे के आए थे उस दिन अपने रिजल्ट को देख के, अपने मार्क्स को देख के इतने खुश थे कि हमें एक अच्छा सरकारी कॉलेज ज़रूर मिल जाएगा।
रोइए नहीं।
पर जिस दिन एनटीए ने रिजल्ट जारी करा उस दिन बच्चों की हालत देखने लायक थी। हम अपना दर्द बच्चों के सामने नहीं एक्सपोज कर सकते थे, छुप के परेशान होके अपने बच्चों को सांत्वना दे रहे थे।
आप बच्चों के सामने अपना दर्द नहीं बयां कर पा रही होंगी और बच्चे माँ-बाप के सामने अपना दर्द नहीं बयां कर पा रहे होंगे कि कहीं वो ना टूट जाएं।
हमारे सामने तीन दिन से बच्चों को संभाल रहे हैं जब से रिजल्ट आया है, मतलब उन्हें इतना उम्मीद ही नहीं थी कि हमारी रैंक कितना।
क्या लग रहा है अब बच्चे क्या करेंगे?
मैम अब क्या बताएं, बच्चे अगर ड्रॉप भी करते हैं, कुछ एक्शन नहीं लिया जाता है, तो क्या बच्चे किस उम्मीद पे ड्रॉप करेंगे, किस उम्मीद पे?
पढ़ाई से ही भरोसा हट रहा है उनका।
क्योंकि इतना बड़ा स्कैम, इतने सारे सबूत होने के बावजूद अगर कोई एक्शन नहीं हो रहा है तो हम बच्चों से किस उम्मीद पे कहें कि वो ड्रॉप करें? और ड्रॉप नहीं करें तो हम कहाँ से प्राइवेट स्कूल में एडमिशन कराएं? हमारे पास प्राइवेट की फ़ीस नहीं है, हम का-, फीस के पैसे नहीं हैं, हम कहाँ से प्राइवेट स्कूल में भेज दें बच्चों को? हम नहीं भेज पाएंगे।
बिल्कुल, बच्चों को ड्रॉप कराना यानी उनके सपनों का गला घोंटना होगा, उनके सपनों को ड्रॉप कराना होगा, लेकिन इन अभिभावकों के पास इसके अलावा कोई चारा भी नजर नहीं है। India News ये सवाल लगातार सरकार से पूछ रहा है, शिक्षा मंत्रालय से पूछ रहा है, ये सवाल लगातार एनटीए से पूछ रहा है कि आखिर इतनी बड़ी धांधली पे वो चुप क्यों है। सर क्या कहेंगे, जो ये इतनी बड़ी धांधली हुई है, एनटीए को जवाब देना चाहिए?
बिल्कुल मैम, उनको जवाब देना चाहिए और इतने सबूत होने पे भी अगर एनटीए जवाब नहीं दे पा रहा है तो आगे बाकी एग्ज़ाम्स की क्या गारंटी है।
ये शुरुआत है और अगले साल, आने वाले सालों में इस तरह के स्कैम्स फिर होते रहेंगे। अगर अभी नहीं रोका तो आगे भी फिर यही चीज़ें चलती रहेंगी। इतने सबूत होने पे इमीडिएटली इस एग्ज़ाम को होल्ड कर देना चाहिए।
एग्जाम को होल्ड कर देना चाहिए। मैम, आप इस मामले में एक्सपर्ट हैं, एक्सपर्ट की राय इस पूरे सिचुएशन पर क्या कहती है?
मैडम, जब नीट नहीं था तो उससे पहले स्टेट लेवल पे अलग अलग एग्ज़ाम्स होते थे, लाइक यूपी, हरियाणा, उत्तराखंड, राजस्थान, हर स्टेट का एक अलग एग्ज़ाम होता था। अगर बच्चा अपने स्टेट में एलिजिबल नहीं है तो वो दूसरे स्टेट में जाके एग्ज़ाम देता था, एक और कोशिश वो कर सकता था। इसको कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम कर दिया गया। अगर एनटीए इसको संभाल नहीं सकता तो छोड़ देना एग्ज़ाम लेना मैडम। इतने सारे सबूत, इतने सारी बातें, इतने सारे चीज़ें देखने के बाद में एनटीए बिल्कुल चुप है। जब क्वेश्चंस सामने आ रहे हैं कि 718, 719, तब वो कहते हैं जी ग्रेस मार्क्स दे दिए। मैडम, बहुत लेवल के एग्जाम्स होते हैं,
लेकिन ट्रांसपेरेंसी नहीं है इन ग्रेस मार्क्स में।
कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है मैम। जब क्वेश्चंस पुटअप किए गए कि 718 और 719 किस कैलकुलेशन पे, तब ये जवाब आता है जी ग्रेस मार्क्स दिए गए। मैडम, अगर कोई कैंडिडेट लेट पहुंच रहा है सेंटर पे या पेपर लेट आया तो एक स्टूडेंट लेट आया, उसकी गलती एक कैलिबर वाले बच्चे को क्यों देनी पड़ रही है कि वो सुसाइड कर रहा है मैडम? उसकी उस उस बच्चे की मौत का जो कारण है वो एनटीए है मैम।
बिल्कुल, आपके इसी इसी जवाब पे, इसी इसी जवाब पे मैं बता दूं, कोटा का भी आज एक मामला सामने आया है, जहां 4 जून को रिजल्ट घोषित होने के बाद कोटा की एक छात्रा, शिक्षा हब कहा जाता है कोटा को, एजुकेशन हब कहा जाता है, जहां के एक स्टूडेंट ने 9वीं मंजिल से कूद के अपनी जान दे दी।
मैडम, मेरी प्रधानमंत्री जी से, शिक्षा मंत्री जी से हाथ जोड़ के सभी पेरेंट्स की तरफ से, सभी स्टूडेंट्स की तरफ से ये बेनती है कि इतने सारे सबूत होने के बाद में इन्होंने एग्जाम को तो कैंसिल किया नहीं, रिजल्ट रोका नहीं, हाथ जोड़ के विनती है मैडम, काउंसलिंग को रोक दिया जाए, बच्चों की उम्मीदों को तोड़ा ना जाए मैडम।
आत्महत्याओं को रोक दिया जाए,
बहुत मैडम रूह कांप जाती है जब वो बच्चे को मैंने देखा वो सुसाइड कर रहा है मैडम। बच्चे सबके एक समान है मैडम, मतलब वो जब बच्चा गिरा तो आंखों के आगे अपना बच्चा नजर आता है। बच्चे को समझाना, बच्चे को संभालना इज टू डिफिकल्ट. कैसे संभालें हम अपने बच्चे को, कैसे समझाएं कि बेटा छोड़ दे डॉक्टरी का सपना, मत बन डॉक्टर।
लेकिन जिंदा रह।
स्पीचलेस मैम, स्पीचलेस, निशब्द कर दिया एनटीए ने सभी पेरेंट्स को, सभी बच्चों को। शब्द नहीं है मैडम मेरे पास। हाय लग रही है लोगों की, बच्चे बिलख बिलख के रो रहे हैं। और मैडम आत्माएं मर गई उन लोगों की। अगर आपके पास एनटीए का पेपर आपको फ्री में तो मिला नहीं, नीट का लाखों रुपया दे दे के आपने पेपर लिया है, पढ़ा है, क्लियर किया है, कैलिबर नहीं था। जिन बच्चों के इंस्टीट्यूट में नंबर नहीं आ रहे थे वो 720 ला रहे हैं, 615 वाले रैंक में 66,000 है। मैडम कराए ना टेस्ट उनका, रीचेकिंग करवाए ना, देखे ना कितना कैलिबर है उनके अंदर।
री नीट की भी जो मांग है वो उठ रही है कि एक बार फिर से री नीट का जो एग्जाम है वो करवाया जाए। ग्रेस मार्क्स पर चलते हैं। ग्रेस मार्क्स को लेकर जो सवाल लगातार एनटीए पर खड़े हो रहे हैं, मैं जानना चाहूँगी स्टूडेंट से, सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए कितने मार्क्स आपने स्कोर किए?
मैम मैंने स्कोर किए 490 मार्क्स।
ग्रेस मार्क्स को लेकर सवाल उठ रहे हैं, किन कैटेगरी में, किन सिचुएशन में ग्रेस मार्क्स दिए जाते हैं स्टूडेंट्स को?
मैम ग्रेस मार्क्स जैसे हमने ट्वेल्थ तक देखा है उसकी वैल्यू टू या थ्री मार्क्स से ज़्यादा नहीं, नहीं होती है।
लेकिन इस बार तो 30 से 40 मार्क्स, 100 100 मार्क्स तक दिए गए।
सौ सौ मार्क्स तक हुए हैं और लोगों के मार्क्स ड्रॉप भी हुए हैं। When I was expecting a score of six hundred I got four ninety so ये भी हुआ है। उसके बाद फिर ये क्लियरली दिखाता है कि एनटीए अब no more NTA is no more capable of taking a mass level exam क्योंकि मास लेवल पे पेपर लीक होते हैं, मास लेवल पे इतनी गलतियाँ होती हैं। एनटीए एक टू टू सिक्सटी करोड़ का एक रेवेन्यू भी लेता है NEET के स्टूडेंट से, उसके बाद भी फिर वो एक केपेबल तरीके से, एक फेयर तरीके से अगर एग्ज़ाम नहीं करा सकता है तो फिर उसे ये काम छोड़ देना चाहिए और कोई और केपेबल जैसे कि सीबीएसई हो गया जो मास लेवल एग्ज़ाम कराने में काफ़ी केपेबल है और एक्सपीरियंसड है, तो उनको कराना चाहिए।
बिल्कुल, ये सवाल स्टूडेंट्स के भी हैं, ये सवाल अभिभावकों के भी हैं, पेरेंट्स के भी हैं, क्योंकि स्टूडेंट दिन रात मेहनत कर रहा है, स्टूडेंट दिन रात एक कर रहा है, रात भर जाग रहा है, पढ़ाई कर रहा है, ये सपने देख रहा है कि अब वो डॉक्टर बन के घर वापस आएगा। कोटा का जो मामला हमने देखा कि नौवीं मंजिल से कूद के एक स्टूडेंट ने सुसाइड कर ली, वो अपने माँ और भाई के साथ रहती थी। पेरेंट्स को उम्मीद थी, लेकिन अब वो जो उम्मीदें हैं वो खत्म होती हुई नजर आ रही है। सर, क्या कहेंगे आप?
जी मैम, पहले तो मैं ये कहूँगा कि जो एनटीए है, एनटीए के ऊपर सबको बहुत ट्रस्ट था, लेकिन अब ये एनटीए का जो मतलब है वो है नॉन ट्रस्टेबल एजेंसी। लोगों को अब ट्रस्ट रहा ही नहीं इसके ऊपर।
नॉन ट्रस्टेबल एजेंसी,
एजेंसी, क्योंकि ट्रस्ट खत्म हो गया सबका ना। और मुझे एक ही चीज़ कहना है कि जिन बच्चों के 720 आउट ऑफ 720 आए हुए हैं, उनका एक बार मेरी रिक्वेस्ट है एनटीए वालों से कि उनका एक बार दोबारा से एग्जाम लेके देख लें।
क्योंकि आपने जैसे कहा कि इस बार 67, if I am not wrong, 67 student ऐसे हैं जिनको 720 आउट ऑफ 720 मिले हैं, और हिस्ट्री में अगर देखा जाए तो चार मुश्किल ऐसे स्टूडेंट होते थे जिन
720 कभी ऐसा नहीं हुआ, कभी ऐसा नहीं हुआ। तीन चार दो, बिल्कुल बिल्कुल। और अगर एनटीए वाले पूरे ऑल ओवर इंडिया में जितने भी बच्चे हैं दोबारा से अगर दोबारा से एग्ज़ाम नहीं करा सकते तो जिनके 720 है बस उनका एक एग्ज़ाम करा के देख ले, इससे पता लग जाएगा उनमें वाकई ही कैलिबर है कि कुछ बहुत बड़ी वाली स्कैम या धांधलेबाजी हुई है।
धांधलेबाजी, स्कैम, ये जो तमाम वर्ड्स आप सुन रहे हैं ये एनटीए को लेकर है। 720 का स्कोर करने वाले स्टूडेंट को भी अगर यहाँ पर सरकारी कॉलेज नहीं मिल रहा है, 650, 640, 636 मार्क्स स्कोर करने वाले स्टूडेंट को अगर सरकारी कॉलेज नहीं मिल रहा है तो ये स्टूडेंट जाएं कहाँ, आखिर क्या करेंगे, अब क्या भविष्य में बचा इनके लिए? सर क्या कहेंगे, जो सिचुएशन हम आज देख रहे हैं, जिन स्टूडेंट को हम देश का भविष्य समझते हैं, आज वो उनका भविष्य गर्त में जा रहा है।
मैम इसमें एनटीए पूरी तरह से जिम्मेदार है। ये जो भी हुआ है इसमें एनटीए के कुछ ऑफिशियल्स जो भी है हायर ऑफिशियल्स कुछ इसमें मिले हुए हैं, अदरवाइज़ ऐसा नहीं हुआ था, क्योंकि ये जो इन्होंने रिजल्ट आउट किया उसमें साफ दिख रहा है, वहाँ से इवन सरनेम्स तक हटाए हुए हैं। सरनेम्स हटाना ये एंड ये एनटीए और एक ही सेंटर के बहुत सारे बच्चे जो है 720 लेके आ रहे हैं, जबकि 720 तो पूरे इंडिया में एक दो या तीन बच्चे होते थे हार्डली, और वो एक ही सेंटर से सात आठ बच्चे मतलब इतने बच्चे आ रहे हैं, तो इसका मतलब है वहाँ क्वेश्चन पेपर आउट हुआ है।
और एक सीरियल नंबर जो है उनका,
अब 720 तो वो लेके आ रहे हैं जिनका थोड़ा इंटेलिजेंट वाला आईक्यू लेवल अच्छा था। अब किसी बच्चे का आईक्यू लेवल थोड़ा जो डाउन होगा, हो सकता है उसके 650 भी आ रहे हों, वो भी क्वेश्चन पेपर आउट करके लेके बैठा है, उसके भी 650 आ रहे हैं। अब किसी का मतलब 650 से लेके 720, तो मेरा तो कहना है कि सबसे पहले तो ये तुरंत जो है ये एग्जाम का रिजल्ट कैंसिल करना चाहिए, री नीट होना चाहिए। अब दूसरा एग्जाम्पल देखो, दूसरे जो नेबरिंग कंट्रीज हमारे, वो यहाँ पर इंडिया में मेडिकेशन कराने आते हैं। अब क्या होगा, हमारे जब डॉक्टर्स इतने घटिया होंगे कि वो जो इनकेपेबल्स जो होंगे वो एम्स के थ्रू डॉक्टर बनेंगे। इसका एम्स के थ्रू डॉक्टर बनेंगे मतलब वो उनका अच्छा डॉक्टर माना जाएगा, बट बेसिकली उनका इंटरनल सिस्टम जो भी है एजुकेशन वो तो बहुत पुअर है, वो बन गए डॉक्टर, तो फिर क्या होगा, जो इंडिया की जो मतलब गुडविल होगी मार्केट में वो पूरी खराब हो जाएगी। तो नेबरिंग कंट्रीज से जो हमारे पास रेवेन्यू आता था वो भी नहीं आएगा।
जितने जितने इस बार रैंक आए हैं उतनी तो शायद एम्स में सीटें भी नहीं हैं।
उतनी तो एम्स में सीटें भी नहीं है, सीट भी कम है, तो जिनके 720 है उनको भी एम्स नहीं मिलने वाला, उनको भी नहीं मिलेगा,
अच्छा, जिनके 720 हैं उनको भी इस बार एम्स नहीं मिलने वाला है। सर क्या कहेंगे?
नहीं मिल पाएगा, क्योंकि इतने सारे एम्स के वो आए हुए हैं।
ये ये सिक्सटी सेवन है जो बच्चे हैं जिन्हें सेवेंटी सिक्सटी सेवन है, तो एम्स में पचास साठ तक रैंकिंग है, इसके बाद इनको नहीं मिलेगा।
हाँ, सिक्सटी सेवन, पचास, पचास
तो ये एक स्कैम है, इसको दोबारा एग्जाम कराया जाए। ये ग्रेस मार्क्स, ग्रेस मार्क्स किन बच्चों को दिए, ये डाटा दिया जाए, कितने बच्चों को दिए, क्या है, तो इसके बारे में एनटीए जवाब दे, पूरा ट्रांसपेरेंसी होनी है।
पूरा ट्रांसपेरेंसी होनी।
ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए ग्रेस मार्क्स को लेकर, जो अभी तक एनटीए की तरफ से नहीं जारी किया गया है।
और एक, अ, मैम, अ, ग्रेस मार्क्स में मुझे ये भी बताना है कि जो ग्रेस है, ग्रेस का मतलब होता है दया करना। हम दया कर रहे हैं, जो बच्चा लेट आ रहा है तो उसको आप किस चीज़ की दया कर रहे हो? और हम बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं स्कूलों में कि जो बच्चा फेल होने वाला होता है, कंपार्टमेंट आने वाली होती है, उसको हम ग्रेस नंबर देके पास करा देते हैं मैम, एम आई राइट ना? उनको ग्रेस नंबर देके पास करा देते हैं। यहाँ पे जिनके 650 है, 700 नंबर है या फिर छा-, 715 है, ठीक है, तो उनको आप ग्रेस क्यों दे रहे हो? और ग्रेस की पूरी क्लैरिटी नहीं है, कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है, ग्रेस देना ही क्यों? और जो बच्चा लेट आया तो गलती उसकी है, तो उसको आप ग्रेस मार्क्स क्यों दे रहे हैं?
50 से 60 सीटें एम्स की हैं, 67 स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने 720 स्कोर किया है आउट ऑफ 720, यानी इनमें से कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिन्हें एम्स में भी एडमिशन नहीं मिलने वाला है।
ऑब्वियसली 720 नहीं मिलने वाला, सीटें ही कम है।
क्या लग रहा है अब जो स्टूडेंट है उनका भविष्य और माता-पिता का जो सपना है वो बिखरता हुआ नजर आ रहा है। आप भी एक स्टूडेंट हैं, क्या कहेंगे आप?
जी बिल्कुल, क्योंकि मैंने जैसे जेई का एग्ज़ाम दिया था तो उसमें भी रैंक काफ़ी मेरी पीछे आई, तो मैंने तो देख रखा था, मतलब सोच रखा था कि जैसे दिल्ली के अंदर कॉलेज मिल जाएगा, बट रैंक इतने पीछे दिए जबकि 98 परसेंटाइल।
अच्छा, स्टूडेंट्स की पहली प्रायोरिटी गवर्नमेंट कॉलेजेस में क्या एम्स होती है?
हम्म।
बिल्कुल।
एमसी सबसे कम हो गई।
लेकिन सीट तो अब इस बार नहीं मिल रही
हाँ, वही धांधलेबाजी है मैम सब कुछ। और मैं यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ और जोड़ना चाहूँगा। अ, अभी कुछ साल पहले सबको पता है बंगाल में टीचर की भर्ती हुई थी, तो टीचर की भर्ती में भी धांधलेबाजी हुई थी, खूब पैसा दिया गया, टीचरों को लिया गया, ये सबको पता है, पूरे हमारे देश को पता है। तो ऐसा भी तो हो सकता है जो एनटीए में जो लोग बैठे हुए हैं ऊपर लेवल में, वहाँ पे भी धांधलेबाजी हुई है, वो भी पैसा दे के किसी तरह से एनटीए में उनको जॉब मिली है। तो अगर जिसके अंदर कैलिबर नहीं है, नॉलेज नहीं है, वो एनटीए में जाके जॉब कर रहा है, जैसे बंगाल में पैसे दे के टीचर की भर्ती हुई है, तो ये टीचर क्या हमारे देश को आगे बढ़ा सकते हैं, बच्चों को पढ़ा के आगे बढ़ा सकते हैं? आप बताइए मुझे।
बिल्कुल, डॉक्टर को भगवान का दूसरा रूप कहा जाता है। कोविड काल में भी हमने देखा था कि किस तरह से डॉक्टर्स ने अपनी जान पर खेल के मरीजों को बचाया था। लेकिन अब आज जो स्टूडेंट ये सपना देख रहे हैं कि हम डॉक्टर बनेंगे, हम इंजीनियर बनेंगे, आज उनका सपना, उनके माता-पिता की जो उम्मीदें हैं वो तो हमें पूरी तरह से बिखरती हुई नजर आ रही हैं। अब ये बच्चे क्या करेंगे? सेकंड ऑप्शन क्या है अब इनके पास?
मैडम अब तो मैं ये कहूँगी कि जब कैंडिडेट आ रहे हैं मेरे पास काउंसलिंग प्रोसेस के लिए या ये पूछने के लिए कि मैम 650 नंबर है, क्या कुछ उम्मीद है, कुछ हो पाएगा, तब उनको ये भी नहीं कहते बनता कि बेटा आप ड्रॉप ले लो, क्योंकि मैम अगर इस चीज़ को अभी नहीं रोका गया तो ये आगे साल दर साल बढ़ती जाएगी। जिनके पास पैसा है वो पेपर खरीद के अपने नलायक बच्चों को मैं बोलूँगी एक अच्छे इंस्टीट्यूट में डॉक्टर बना देंगे, और जो एक अच्छा बच्चा है जो सालों से मेहनत कर रहा है वो या तो सुसाइड कर लेगा या फिर।
प्रीवियस ईयर की अगर बात कर ली जाए, 650, 640 या 620 जो बच्चे स्कोर कर रहे हैं, उनको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के कितने चांसेस होते
650 मैडम एक बहुत अच्छा स्कोर माना जाता है। 650 50 की अगर मैं बात करूँ तो रैंक जो बन रही है उस पर लास्ट ईयर की बात करूँ तो 4000, 5000, मतलब वेरी करता है कि 650 वाले अगर कितने बच्चे हैं तो 4000, 5000 रैंक बनती है। और आज वो रैंक उठकर आ गई है मैडम 32,000, 35,000। तो और ऑल इंडिया की अगर मैं बात करूँ या गवर्नमेंट सीट की बात करूँ तो मैम 20-21 हज़ार तक सब कुछ वाइंड अप हो जाता है। कहाँ जाए इकतीस हज़ार, बत्तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार रैंक का बच्चा जो 650 नंबर लेकर आया है।
हैं? अम, क्या नाम है आपका?
मनीष।
कितना स्कोर किया इस बार?
हाँ, 500।
500 आपने स्कोर किया। मैम 500 उन्होंने स्कोर किया है और, और जैसा कि आपने कहा कि 650, 600 एक बहुत अच्छा स्कोर होता है। 500 स्कोर
मैम 500 स्कोर की भी अगर बात करूं तो गवर्नमेंट का एक लेवल होता है कि चलो इतने रैंक पर है, 720 का एग्ज़ाम है, 500 स्कोर गवर्नमेंट के लिए एलिजिबल नहीं है, लेकिन एक प्राइवेट इंस्टीट्यूट भी नॉमिनल फ़ीस पे 7 लाख, 8 लाख, 10 लाख की फ़ीस पे लास्ट ईयर तक और उससे पिछले सालों तक मिलता आया है। अब स्थिति ये हो गई है मैम कि इनको प्योर प्राइवेट कॉलेज में जहाँ पे 80 लाख, 85 लाख लगेगा ही लगेगा तभी एडमिशन संभव है, अन्यथा बच्चे, और मैम एमबीबीएस बच्चों की फर्स्ट प्रायोरिटी होती है, आयुर्वेदा बच्चे करते हैं या तो उनका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, अदरवाइज मैडम बच्चे कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं।
MBBS first priority.
एमबीबीएस हमेशा फर्स्ट प्रायोरिटी होती है मैम बच्चों की।
500 आपने स्कोर किया है, बहुत अच्छे मार्क्स हैं, नो डाउट। क्या अब आपको लग रहा है आगे क्या हो सकता है?
एक्चुअली मैम मैं ड्रॉप लेने की सोच रहा था बट I am not sure. अब जो रिजल्ट आए कुछ कंफर्म नहीं है कि आगे क्या होगा।
ड्रॉप लेने का आप सोच रहे थे मैम, ड्रॉप लेने का भी सोच रहे हैं स्टूडेंट्स?
देखिए प्रॉब्लम यही है मैम, मैंने अभी जैसा कि बोला कि समझ ही नहीं आ रहा कि इस बच्चे को मैं ड्रॉप लेने के लिए बोलूं या ना बोलूं। लास्ट ईयर तक ये सिनेरियो था कि बेटा आपके इस बार 500 आए हैं, थोड़ी और मेहनत 620 630 अगर आप कर लेंगे तो definitely you can get a government college. But अब क्या किस विश्वास पे हम ये बात बोले पेरेंट्स या हम लोग या बच्चा खुद भी इस चीज़ को अंडरस्टैंड करे कि अगर मैं अपने 100-150 नंबर बढ़ा लूँगा तो डेफिनेटली मुझे एक अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। मैम अगर नेक्स्ट ईयर भी यही हुआ तो मैं फिर से बोलूँगी मैडम, काउंसलिंग को रोकना अति आवश्यक है। सभी लोग इलेक्शन के रिजल्ट्स में, शपथ ग्रहण में, बाकी चीज़ों में बिजी हैं। बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट क्यों चुप हैं मैडम? क्या उनके बच्चे प्रॉब्लम फेस नहीं कर रहे? क्यों आवाज़ नहीं उठा रहे हैं बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट जो कड़ी मेहनत, टीचर्स का भी एक बहुत बड़ा रोल होता है। आज जो बच्चा 650 नंबर ला रहा है, 720 में से 720 अगर कोई अपनी मेहनत से लेकर आया है, तो जितना, अ, पेरेंट्स का रोल है, जितना बच्चे का रोल है, उतना ही रोल टीचर का भी होता है। टीचर का भी उतना डेडिकेशन होता है।
बिल्कुल, जितना जितना रोल जितना रोल एक स्टूडेंट का होता है उतना ही रोल पेरेंट्स का भी होता है, उतना ही रोल टीचर्स का भी होता है। क्योंकि सिर्फ जब एक बच्चा सपना देखता है ना, तो उस सपने को पूरा करने के लिए जो पेरेंट्स होते हैं ना, वो जी जान से लग जाते हैं। जो टीचर होते हैं ना, वो जी जान से लग जाते हैं कि मेरा ये बच्चा सफल हो जाएगा और एक दिन ये डॉक्टर बन के मेरे पास आएगा। India News लगातार ये सवाल उठा रहा है और उठाता रहेगा कि आखिर जो ये धांधली हुई है इसको लेकर एनटीए कब अपना स्टैंड लेगा और कब इन अभिभावकों के और इन तमाम बच्चों के सवालों का जवाब देगा जो इस वक्त ये सोच रहे हैं कि अब इनका क्या होगा, क्या ये ड्रॉप ले ले। 600, 650, 680 ऐसे मार्क्स लेके आने वाले स्टूडेंट अगर ड्रॉप लेने के बारे में सोचने लगे, तब हमें सोचने की जरूरत पड़ जाएगी कि आखिर इनका भविष्य क्या है।
टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में।